अर्वली जिल्ला ना मोडासा तालू का पंचायत मा अमारवा मा आवेला होडिंग्स पर HDFC बैंक ना सौजन थीना होडिंग्स लगावा माफ्या था ते समय तालू का कॉंग्रेस पक्ष द्वारा तेनो विरोध व्यक्त करता जिल्ला विकास अधिकारी ना आदेश थी HDFC बैंक ना सौजन थीना लोगो दूर कराया था अर्वली जिल्ला ना मोडासा तालू का पंचायत नी विविद शाखाओं मा लगावेला होडिंग्स पर आज सी लगबग त्रण चार मास अगाओ HDFC बैंक ना सौजन थीना लोगो लगावी देवामा आविया था ते समय तालू का कॉंग्रेस पक्ष द्वारा अबावते सक्त विरोध नोधावमा आविया थो जे संदर बे गुजरात नीूज जे आ अंगे ना हैवाल प्रसारित करवामा आविया थो तालू का बंचायत जाने के HDFC बैंक ना ताबामा आवि गई होए तेम तमाम शाखाओं मा सौजन थीना होडिंग्स मारी देवामा आविया था जे अंगे नो हैवाल गुजरात नीूज उपर प्रसारित करवाता आजे आ होडिंग्स दूर करवाया थे तमाम कॉंग्रेस पक्ष गुजरात नीूज नो आभार मानी रहो थे गुजरात न्यूज चैनल द्वारा आज थी 32 मास अगव जे प्रसालित करवा में आवेलू के मोड़ा सा तालू का पंचायत में HDFC बेंक ना सवजन धी जे विविद शाखाव में बौड बनावा में आवेला येनू प्रसारन आपना मध्यम थी 33 मास पहला कडेलू एना माटे जिल्ला विका सदीकारी स्री अमारा विरूत पक्ष्णा निता स्री जिल्ला पंचाना सदस्री नमें बधायर रजुआत करी अने ना फ़र सरूपे जिल्ला विका सदीकारी तालू का विका सदीकारी ने आपसे बैंगनू करवा मावी वतुँ जेनों विरोध जारे कॉंग्रेस पक्षे शरुवात करी त्यारे गुजरात न्यूज चैनल द्वारा एने जे साचा प्रश्णों नी जे वाचा आती एह तुसर एनू प्रसारित करवा मावेलू आ प्रसारान ना कारणे जिल्ला विका सधीकारी स्री है तालू का विका सधीकारी स्री ने जान करी औने जे आ बौड खोटी नी ते जे लखावा मावेला एद दूर करवा आधे शापवा मावेल जेना भल स्वरूपे आ जे आप जो ही रहा चो के बौड ने अंदर काड़ों कुछो मारी औने अच्री एपसी बै पगले साब्दू तंत्र जागता HDFC बैंक ना सोजन ने थी ना लोगों पर काड़ो कूचो मारी ने दूर करावाता तालू का कॉंग्रिश पक्षमा खुसी नो माहौल जुवा मड़ी रहो छे गुजरात न्यूज उपर एहवाल प्रसारित करिया बाद जिल्ला विका सदिकारी माटे ए मुड़ासा तालू का बंचायती मुलाकात लेता आ होडिंग्स पर एहवी अफसी नो लोगों दूर करावा आदेश अपाया छे जनाकार ने आजे काडो कूचो मारी ने लोगों दूर कराता मुड़ासा ना धारासेब्ब सहीतना कॉंग्रिश पक्षे गुजरात न्यूज नो आभार मानी न्यूज टीम नी सफ़ड कामगीरी ने बिरदा विया दी बरत करिया मुड़ासा